नमस्कार दोस्तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वलो कि आप अपने वाटसप के अंदर जो कुछ भी स्टेटस डालते हो 24 गंटे तक रहता है लेकिन अगर आपको उसको 24 गंटे से पहले डिलीट करना है तो उसको कैसे आप डिलीट कर सकते हो मैं आपको समय देखने को मिल जाता है तो यहां पर के तरफ आपको तीन सेक्शन देखने को मिल जाता है चार्ट स्टेटस और कॉल्स वाला तो यहां पर हम स्टेटस के उपर क्लिक करने के बाद में आप यहां पर देख सकते हो माई स्टेटस वाला जो सेक्शन है उसके उपर क्लिक कर करने के बाद में दोस्तों आपको इस तरह से कुछ इंटरफेस देखने को मिल जाएगा तो यहां पर इस स्टेटस के उपर लॉंग प्रेस भी कर सकते हो लॉंग प्रेस करने के बाद यहां पर आपको डिलीट का ओप्शन देखने को मिल जाएगा तो यहां से भी आप तो यहाँ पर delete के उपर आप click कर सकतो या cancel भी कर सकतो अगर आपको करना होगा तो लेकिन अगर आपको iliٹ करना है तो delete के उपर हम click कर देंगे delete के उपर click करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरह से interface देखने को मिल जाता है और हमारा जो status श्राटस है वो delete हो चुका है सचेले दस्तो, मिलते अगले विडियो के अंदर, thank you so much for watching this video.